नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज 36 वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, वर्तमान समय में ये विदेश में है, आगे के जीवन के बारे में जानना चाहते हैं, हथेली पर क्या अच्छी खराब अवस्था बनी है, इन सारे महत्वपूर्ण विषय पर जानना है और आगे का जीवन कैसा रहेगा, कैसी तरक्की मिलेगी लाइफ में, इस महत्वपूर्ण विषय पर भी जानना है। और हथेली पर क्या अच्छी खराब अवस्था दिखती है, आगे ये व्यापार करे तो कैसा रहेगा, व्यापारिक दृष्टिकोण से सफलता के क्या कुछ योग दिख रहे हैं, इस महत्वपूर्ण विषय पर भी इनको जानना है। तो आप बिल्कुल चिंतित ना रहें, आपके क्वेश्चंस को मैंने गहराई पूर्वक सुन लिया है। अब बताने का कोशिश करूंगा, जो भी आपके हाथ पर पॉजिटिविटी होगी, जो भी आपके हाथ पर नेगेटिविटी होगी, हर महत्वपूर्ण विषय पर महत्वपूर्ण तरीके से बात करेंगे। तो अगर मैं पॉजिटिव चीज की बात कर लूं तो बेहद शानदार भाग्य रेखा, चमत्कारी भाग्य रेखा के रूप से इसको हम संबोधित कह सकते हैं, कर सकते हैं। और भाग्य रेखा के साथ सूर्य रेखा भी बहुत जबरदस्त। तो यहां पर से ये देखिए, कमाल की भाग्य रेखा नजर आ रही होगी। ये एक चमत्कारी भाग्य रेखा है और जीवन के अंतिम पड़ाव तक। और इस भाग्य रेखा के बाद एक चमत्कारी सूर्य रेखा यहां पर से दिखी। ये वाली भी सूर्य रेखा बहुत जबरदस्त है, एकदम आला दर्जे का है। और आगे भी अगर मैं देखूं तो यहां पर वी नुमा आकृति बनी है सूर्य रेखा और भाग्य रेखा के साथ। यहां पर से एक आपका त्रिभुज, यहां पर से एक और त्रिभुज, मतलब जबरदस्त। मतलब ये जो आकृति है ये जातक को करोड़पति बनाने के लिए सामर्थ्य है, ये जातक को धनवान बनाने के लिए सामर्थ्य है। तो ये एक चमत्कारी अवस्था है जो कि आपके हाथ पर है। इसके बाद और भी पॉजिटिविटी इनके हाथ पर है जो कि इस जातक को अमीर बनाती है, उसको भी हम देखते हैं। अगर आप ठीक से देखेंगे तो जीवन रेखा पर प्रगति की रेखा, अगर जीवन रेखा पर प्रगति की रेखा हो तो फिर क्या चाहिए, जीवन रेखा पर प्रगति की रेखा हो तो फिर क्या चाहिए, जीवन पर तरक्की और प्रगति होती ही है। जबरदस्त दिख रही है बुद्ध रेखा, कुछ बन रही है आगे व्यापार की तरफ ये इशारा करा रही है, कुछ टूटी भी है तो इसके लिए भी कुछ सार्थक उपाय है, वो मैं आपको जरूर दे दूंगा, वो करने की भी आवश्यकता है। बुद्ध पे खड़ी रेखा है, दिमाग बहुत तेज है, बहुत तेज है। अगर मैं आगे देख लूँ तो यहाँ से एक और बुद्ध रेखा है, मतलब चीज़ें तो बड़ी सेटिस्फैक्ट्री हैं हथेली पर। इस केस में जातक के जीवन में धन लाभ होता है, जातक के जीवन में पैसा आता है, इस बात में कोई डाउट नहीं है। यहाँ पर से एक दिख रहा है स्क्वायर, बढ़िया सा स्क्वायर दिख रहा है। अगर मैं आगे देखूँ तो एक ज़बरदस्त यहाँ से एक और भाग्य रेखा, ये वाली भाग्य रेखा अलग है, मतलब गजब है, गजब है। तो इस केस में आप जीवन में पैसा ना कमाएं ये कहीं से संभव नहीं है। और जीवन में बहुत ज़्यादा पैसा कमाते हैं, कम सम भी ऐसे व्यक्ति नहीं कमाते, बहुत ज़्यादा कमाते हैं।
इसके बाद अगर और पॉजिटिविटी देख लूँ तो केवल लाइन से नहीं होगा, प्लानिटरी कंडीशंस भी अच्छे होने चाहिए। शुक्र काफ़ी प्रबल है, दोनों मंगल बढ़िया है, चंद्रमा बढ़िया है, लगभग लगभग प्लैनेट्स अच्छे कंडीशंस में है। तो ये भी एक प्रकार की राजयोग कारक स्थिति है। इस केस में भी जातक का जीवन बहुत कंफर्टेबिलिटी के साथ बीतता है, कंफर्टेबिलिटी में कोई परेशानी नहीं है, एकदम कंफर्टेबल लाइफ रहता है। तो चलो ये तो होगी पॉजिटिव बात। इस केस में मैं आपको कह रहा हूँ कि आप जीवन में पैसा कमाएँगे और बहुत ज़्यादा कमाएँगे। अब हम बात करते हैं नेगेटिव चीज़ की तरफ, क्योंकि नेगेटिव चीज़ को देखना और जानना भी बहुत ज़रूरी है। अब नेगेटिविटी क्या है वो थोड़ा समझ लीजिए आप, वो भी एकदम जान लीजिए। नेगेटिविटी में मैंने देखा कि इनके माइंड रेखा में फ्लक्चुएशंस, माइंड रेखा टूटी हुई है, ये जातक के दिमाग में मानसिक तनाव को बताती है। जातक इस संदर्भ में थोड़े मानसिक तनाव में रहते हैं। और ये आयु अगर मैं देख रहा हूं तो ये आयु लगभग आपके पैंतीस छत्तीस से स्टार्ट और अड़तीस तक है। तो आने वाला दो तीन साल आपके लिए दिक्कत भरा रहेगा। तो इसके लिए जो भी सार्थक उपाय मैं दे दूंगा, उपाय करने के बाद आप बेहद रिलैक्स्ड और काफ़ी अच्छा महसूस करने वाले हैं, क्योंकि इसके लिए उपाय करने के भी बेहद ज़रूरी है कि आप इसके लिए भी उपाय करें। ये होगी पहली बात, ये होगी पहले नेगेटिविटी। अब इसके उपरांत और मैं नेगेटिविटी देखूं तो बुध रेखा थोड़ी टूटी है, हल्की फुल्की स्वास्थ्य की प्रॉब्लम, तो हेल्थ पर पूरा ध्यान रखें, बाद बाकी कोई दिक्कत नहीं है। तो उसके बाद तो कोई खास नेगेटिविटी नहीं है। हल्की फुल्की राहु रेखा है, ये तो हल्का फुल्का तनाव को बताती है, बहुत विशेष भी नहीं, नॉर्मल है। उसके बाद नेगेटिविटी में देखूं तो थोड़े यश प्राप्ति में कमी और थोड़ा इरिटेशन का लाइन बहुत ज़्यादा हाथ पर दिख रहा है। मतलब ऐसे व्यक्ति बहुत जल्दी इरिटेट हो जाते हैं, तो बहुत जल्दी इरिटेट होने की आवश्यकता नहीं है, बहुत जल्दी चीज़ों को जज करने की आवश्यकता नहीं है, गहराई पूर्वक चीज़ों को समझ के ही करना है ताकि आप जीवन पर आगे बढ़ पाएँ, ताकि आप जीवन पर प्रगति को महसूस कर पाएँ और प्रगतिवान बन पाएँ। चलो ये तो होगी पॉजिटिविटी नेगेटिविटी। अभी इनके जीवन रेखा से आगे के लाइफ को हम क्लियर करते हैं। तो यहाँ पर ये देखिए, अब मस्तिष्क रेखा की बनावट तो यहाँ पर आके रुक गई है और ये जीवन रेखा की बनावट है, तो हाईली इंडिपेंडेंट है। ऐसे व्यक्ति हाईली इंडिपेंडेंट इन नेचर होते हैं। ऐसे व्यक्ति सुनते नहीं किसी का, अपने हिसाब से चलते हैं, चाहे वो गलत हो या सही हो। अगर आपका अच्छा समय रहेगा तो आपके सारे निर्णय सही होंगे, अगर आपका खराब समय रहेगा तो आपके मैक्सिमम निर्णय या कह लो सारे निर्णय ही गलत रहेंगे। तो यहाँ पर ये वाली कन्फ्यूजन्स आ जाती है। थोड़ी सी राहु रेखाएं हाथ पर जरूर है, तो ये स्ट्रगल और स्ट्रेस को दर्शाती है। बीच बीच में प्रगति की रेखा भी थी, तो जीवन में तरक्की भी हुई, प्रगति भी हुई, लेकिन फिर भी बचपन तकलीफ में बीतता है, बचपन समस्या में बीतता है, ये वाली बात तो दिख रही है मुझे आपके हथेली से। ये एक प्रकार की नेगेटिविटी थी। अब अगर मैं आगे विचार कर लूँ, एक और राहु रेखाएं, राहु रेखाएं ने आपको अच्छा परेशान किया है, तेईस चौबीस साल तक आपको परेशान किया है। इसके बाद एक लगभग आपके छब्बीस में तरक्की थी, फिर लगभग एक आपके चौंतीस में था, फिर सैंतीस में था, चालीस में था, फिर लगभग आपके पैंतालीस में था, फिर लगभग आपके बावन में था, फिर लगभग आपके साठ में था। साठ के बाद भी जीवन रेखा बढ़िया है, एक फिश जैसी आकृति के साथ है, आकस्मिक धन लाभ को बताता है। इस केस में जातक के जीवन में आकस्मिक धन लाभ जरूर होता है, ना कि तो बात ही नहीं है।
मंगल रेखा बड़ी शानदार रूप से दिख रही है मुझे, और यहाँ पर लग्जूरियस लाइफ का योग है, तो ये लग्जूरियस लाइफ तो रहती ही है। हाँ, थोड़ा स्ट्रेस का लाइन जरूर था इस केस में, पारिवारिक मानसिक स्ट्रेस होता है। बाद बाकी ये लाइन्स इंडिकेट कर रहे हैं, शुक्र पर खड़ी रेखा बता रही है जातक मनी मैनेजमेंट में बड़े प्रबल है। शादी के बाद भाग्योदय, इनके धर्मपत्नी इनके लिए भाग्यशाली होती है। बढ़िया शुक्र है तो कंफर्टेबल लाइफ रहती ही है। हाँ, थोड़ी टेंशन लेने की आदत जरूर है, ऐसे व्यक्ति चिंता जरूर करते हैं, टेंशन ना लिया करें, टेंशन लेने से कुछ भी नहीं होता। शुक्र मंगल प्रबल है तो कंफर्टेबल लाइफ रहेगी। और शुक्र मंगल किसी भी व्यक्ति का प्रबल होना, एक तो लग्जूरियस लाइफ रहती है, दूसरी कंफर्टेबल लाइफ रहती है। लग्जूरियस लाइफ में अगर मैं बात करूं तो इनको जो भी इनके जीवन पर चाहिए वो इनको मिलता है। भले ही इनके जीवन में कितने स्ट्रेस क्यों ना हो, कितने ही स्ट्रगल्स क्यों ना हो, इनको कंफर्ट चाहिए वो कंफर्ट मिलेगा। बड़े पराक्रमी रूप से ये बड़े कंफर्टेबल तरीके से जीवन को बिताते हैं। तो ये तो हो गई पॉजिटिविटी नेगेटिविटी क्वेश्चंस। अभी इनके तरीके हम चैनल अध्ययन करेंगे, चीज़ों को स्पष्ट रूप से क्लियर करेंगे। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, देखे सीखे समझे। तो यहाँ पर से आ गया स्क्वायर स्पाम, ये प्लानिटरी कंडीशंस अच्छे हैं तो राज्यों कारक हथेली है। गुलाबी धन को अट्रैक्ट करते हैं, जब भी धन की आवश्यकता हो जीवन पर आ ही जाता है। बढ़िया थंब है, स्ट्रांग व्यक्तित्व है, डिजायर्स के अच्छे लाइन है तो महात्माकांक्षी। थोड़ा मैं थंब को और गहराई पूर्वक दिखा देता हूँ। तो ये थंब है, इच्छा शक्ति बड़ी अच्छी है, दो लाइन्स है जीवन पर जो भी अपने दम पर है, डिजायर्स अच्छे हैं, महत्वाकांक्षी है, और सेकंड फैलेंज मांसल है, सम्मान की रक्षा कर पाएंगे, इसमें कोई संदेह नहीं है। अगर मैं आगे विचार कर लूँ तो फिंगर पर खड़ी रेखा है, दिल के बड़े अच्छे व्यक्ति हैं, दिल में कोई किंतु परंतु वाली बात नहीं है। टिंड करी अच्छी धार्मिक आस्था है, सैटर्न फिंगर लंबी है तो मेहनती है, सूर्य फिंगर हिम्मत को बता रहे, टिंड कर अच्छी धार्मिक आस्था है। बृहस्पति इनका प्रबल है तो वैल्यू मान सम्मान को प्राप्त करने का अवस्था ये माना जाता है, जातक अपने जीवन में वैल्यू मान सम्मान को प्राप्त जरूर करते हैं। यहाँ पर से कुछ परोपकारी रेखाएं सबके लिए करना चाहते हैं। माइंड रेखा में एक दिक्कतें था, वो दिक्कत का निराकरण मिल जाएगा, ओवर कॉन्फिडेंस में निर्णय नहीं लेना है। बाकी कुछ ट्रायंगल्स हैं जो नेगेटिव चीज़ों को दूर कर रहा है। हृदय रेखा काफ़ी अच्छा है, सामान्य भावुकता दिख रही है। आगे हृदय रेखा भी बेहतर है। वेस्टर्न योग का फॉर्मेशन रूटीन को फॉलो करने वाले, बैलेंस बढ़िया, दिल दिमाग के तंदुरुस्त है। यहाँ से दबाव है तो काफ़ी मेहनती है। जीवन के अंतिम समय तक भाग्य रेखा का साथ है, तो भाग्य रेखा में कोई कमी नहीं है। इवन भाग्य रेखा द्वितीय है। लाइन ऑफ एजुकेशन अच्छा है, समझदार है। सूर्य रेखा बहुत जबरदस्त है। सूर्य रेखा की ऐसी बनावट जातक को धनवान बनाती है, धन धन लाभ कराती है। पैंतीस छत्तीस के बाद विशेष भाग्योदय, आपके केस में अड़तीस के बाद भाग्योदय होगा। यहाँ से भी एक बढ़िया स्क्वायर बना है, मल्टीपल प्रॉपर्टी का सुख। वीनुमा आकृति जातक को धनवान बनाने के लिए साक्ष्य सक्षम होता है। यहाँ से भी एक आपको दिख रहा है त्रिभुज। सूर्य पर्वत पर अगर आपको त्रिभुज दिख जाए, सूर्य रेखा के साथ अगर आपको त्रिभुज दिख जाए तो यह बहुत ही अच्छी स्थिति मानी जाती है। इस केस में जातक का जीवन भाग्योदय के साथ बीतता है। ये बुध पे खड़ी रेखा है, दिमाग बहुत तेज है, सन मरकरी अच्छे बुद्धि वेग से कार्य करते हैं, दोनों मंगल बढ़िया है तो एनर्जेटिक है आप। एनर्जी में तो कोई संदेह ही नहीं है। और जब तक आप में कुछ कार्य करने की एनर्जी नहीं होगी, पराक्रम नहीं होगा, तो आप जीवन पर क्या कर पाएंगे, आप जीवन पर कितनी कामयाबी को ग्रहण कर पाएंगे। तो ये एनर्जी मुझे आपके हाथ से दिख रहा है।
चंद्रमा प्रबल है, पैसे आते ही हैं। हाँ, थोड़ी लाइंस आपके हाथ पर जरूर बनी थी, ये लाइंस इंडिकेट कर रही है कि यात्राएं जीवन पर होती, यात्राओं में कोई कमी नहीं है। जबरदस्त दिख रही है आपकी भाग्य रेखा जीवन के अंतिम पड़ाव तक। भाग्य रेखा में डाउट नहीं है, भाग्य रेखा बेहतर स्थिति में है। बुद्ध रेखा थोड़ी टूटी है तो थोड़ा स्वास्थ्य पर आप ध्यान रखें, बाद बाकी कोई दिक्कत नहीं है। वैसे जातक के जीवन में पैसे आते ही हैं, धन को लेकर कोई विशेष समस्या भी नहीं होती है। थोड़े इरिटेशंस के लाइन थे, थोड़ा इरिटेट जरूर होते हैं। बाद बाकी ये था इनके हथेली का पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद है लाइक कर दे, कमेंट कर सब्सक्राइब कर दे। अगर आप व्यक्तिगत रूप से मेरे हस्त रेखा दिखा के सही जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं, हमारा WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।